केवल वनडे एग्जाम देना है, यानी वनडे एग्जाम के लिए, और वो भी 2023 में उन्हें कोई एग्जाम देना है, one day exam. One day exam में मतलब समझ गए होंगे, एसएससी देना है या पुलिस का कोई देना है या और कोई सा भी एग्जाम है, चाहे वो पैट देना है, ऐसा कोई भी एग्जाम है तो उसके लिए मैं जीएस का एक बैच शुरू कर रहा हूं कल से, यानी 15 मार्च से, और इसकी टाइमिंग है 12 से 1 बजे। इसमें जो शुरुआत में मैं शुरू करूंगा वो शुरू करूंगा साइंस, इसमें साइंस शुरू करूंगा, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी शुरू में, फिर वैसे करके, ठीक है। जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो इसे कर सकते हैं। कब से हो रहा है वाला शुरू? 15 मार्च से, ठीक है, 15 मार्च रहेगा, दोनों ही, ऑनलाइन भी रहेगा ऑफलाइन भी रहेगा ये वाला बैच। इसके बाद 20 तारीख से, यानी 20 मार्च से ये बैच शुरू हो रहा है मेरा 11 से 12 जीएस का। इसमें बाकी के और सब्जेक्ट भी शुरू हो रहे हैं, लेकिन 11 से 12 जीएस में जो मैं इसमें शुरू कर रहा हूं वो शुरू कर रहा हूं आजादी के बाद का भारत, पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री, मतलब आजादी के बाद क्या क्या हुआ मोदी काल तक, बीच में इंदिरा काल आया, सब काल आए, वो सब। और 24 या 25 मार्च से, शायद 25 मार्च है, इससे मैं शुरू कर रहा हूं 10 से 11 वाला आप वाला जो बैच है इसमें, और ये मैं शुरू करूंगा पॉलिटी, इसमें शुरू होगी पॉलिटी। तो ये आगामी बैच है, आप इनमें ज्वाइन कर सकते हो जैसे ज्वाइन करना चाहें। फिलहाल कल से ये वाला जो बैच है ये वनडे एग्जाम के लिए है, यानी जिन्हें केवल छोटे एग्जाम देने हैं। पढ़ाऊंगा इसमें भी सही से सब कुछ बताऊंगा, लेकिन फिर से ये पूरा थोड़ा उसके लिए रहेगा, मतलब इसमें छोटी छोटी बातें जो बेसिक सी बातें हैं जो पूछ लेता है फैक्चुअल डाटा, वो ज़्यादा डिस्कस करूंगा मैं इस वाले एग्जाम में। 12 से 1 रहेगी ये वाली क्लास, इसी हॉल में चलेगी, कल से है, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए।